अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, noorani khabaren में आपका खैर मकदम। नाज़रीन, वीडियो शुरू करें उससे पहले हम आपसे दरख्वास्त करना चाहते हैं कि अगर आप ये वीडियो पहली बार हमारे चैनल noorani khabaren पर देख रहे हैं या फिर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, noorani khabaren चैनल पर आपको दीन की सही मालूमात और सटीक बयान देखने को मिलते हैं। तो आइए नाज़रीन, आप सुनते हैं ये प्यारा सा वाकया। नाज़रीन, अल्लाह ताला कभी अपने बंदों को मायूस नहीं करता। अगर आप अल्लाह के लिए एक कदम बढ़ाते हैं तो वो आपके लिए तीन कदम बढ़ाते हैं और आपकी हर नेकी और इबादत का सिला आपको जरूर मिलता है। बहुत ही प्यारा ये वाकया है, सुनते हैं। और नाज़रीन, हम तो यही कहेंगे कि आप अल्लाह से निस्बत रखें। जिसको किसी से निस्बत हो जाती है वो उस निस्बत की लाज जरूर रखता है। एक बार hazrat yousuf A.S के पास कहत के जमाने में एक लड़का गल्ला लेने आया। आपने उसे गल्ला दे दिया। उसके बाद उसने आपको कोई बात बताई तो आप इतने खुश हुए कि उसको और ज्यादा गल्ला दिया और इनाम और इज्जत के साथ रुखसत किया। अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई कि ए मेरे प्यारे पैगंबर, आपने इस लड़के का इतना ज्यादा इकराम क्यों किया? अर्ज किया, रब्बे करीम, मैंने शुरू में वो हिस्सा दिया जो बनता था, लेकिन उसने मुझे बताया कि मैं वही लड़का हूं जिसने बचपन में आपकी पाक दामनी की गवाही दी थी। इस बात को सुनकर मेरे दिल में मोहब्बत की तड़प उठी और कि ये वही लड़का है जिसने बचपन में मेरी गवाही दी थी, आज ये बेहाल होकर मेरे पास कुछ लेने के लिए आया है, मैं क्यों न इसकी गवाही की वजह से इसका इकराम करूं। इसलिए अल्लाह ताला मैंने इसका इकराम किया है। मैंने उसे वो कुछ दिया जो मेरे इख्तियार में था। रब करीम ने वही नाजिल फरमाई, ऐ मेरे पैगंबर, जिसने आपकी पाक दामनी की गवाही दी, आपने उसको इतना कुछ दिया जो आप दे सकते थे। आपने वो कुछ किया जो आपकी शान के मुताबिक था। याद रखिए, जो बंदा दुनिया में मेरी खुदाई की गवाही देगा, मेरी रबूबियत की गवाही देगा, जब वो बंदा कयामत के दिन मेरे सामने आएगा तो मैं परवरदिगार भी वो कुछ करूंगा जो मेरी शान के मुताबिक होगा। मैं वैसा सब कुछ कर दूंगा।
इसलिए नाजरीन, हम तो दुआ करते हैं कि हम नमाज के पाबंद रहें और अल्लाह ताला हमें हमारे प्यारे नबी करीम हज़रत muhammad मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलने की तौफीक नसीब अता फरमाए, आमीन। नाजरीन, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें और हाँ, दीन की बातें एक दूसरे तक पहुंचाना सदकाए जारिया होता है, इसलिए हमारी आपसे दरख्वास्त है कि सदकाए जारिया के तौर पर हमारे वीडियो को शेयर करना। अपनी शिकायतें, अपने सुझाव आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए भेज सकते हैं। अल्लाह हाफिज।